हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप लोग? तेजी से लाइव जुड़ते जाएं मुझसे आप, और आज की क्लास स्टार्ट की जाए। आप सभी तक मेरी आवाज़ क्लियर पहुंच रही हो तो कमेंट में यस लिख दें। आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं? आप सभी मुझे सुन पा रहे हों तो कमेंट में यस लिख दें। मैं Khilji dynasty पढ़ा रहा था, खिलजी वंश, खिलजी वंश पढ़ा रहा था। बढ़िया, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है। मैं आप लोगों को खिलजी वंश पढ़ा रहा था और मैंने आपको ये समझाया था कि जो अलाउद्दीन खिलजी था वो बहुत ही महत्वाकांक्षी था। भारत जीतने तक का ही उसका उद्देश्य नहीं था। वह ऐसा व्यक्ति है जो दुनिया जीतना चाहता था, इसीलिए खुद को सिकंदर द्वितीय कहलाना पसंद करता था। मैंने अलाउद्दीन खिलजी की उपाधियां आप सभी को बताई थी। अब अलाउद्दीन खिलजी के कार्य देख लीजिए, बहुत ध्यान से सुनते रहिएगा क्योंकि मेरे द्वारा बोला गया एक एक सेंटेंस आपके लिए महत्वपूर्ण है। दूसरी बात, जो कुछ मैं आपको समझा दूं या जो लिखा दूं, आप समझ जाना कि वो एकदम क्लियर है, उसमें डाउट में मत रहिएगा। इतिहास एक ऐसा विषय है, आप डिफरेंट टाइप की बुक्स पढ़ें और एक फैक्ट किसी एक बुक में अलग प्रकार से, दूसरी बुक में अलग प्रकार से, तो बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। हम लोग कई वर्षों से पढ़ा रहे हैं तो हमें पता होता है कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या आपको मानना चाहिए, क्या नहीं मानना चाहिए। तो आप लोगों को जो बताया जाए समझ जाना कि वही सही है। अगर कोई डाउट लगा करे आपको तो सीधा आप लोग, क्योंकि लाइव क्लास देखते हैं तो आप अपने डाउट क्लियर करा लिया करें। जितना पढ़ाया जाए उसको ध्यान से समझते जाइए, सब कुछ माइंड में सेट करते जाइए, जिससे एग्जाम हॉल में जाकर आप अपना टैलेंट दिखा पाएं। ऐसा ना हो कि एग्जाम हॉल में बैठे तो आप कंफ्यूज रहें कि जलालुद्दीन खिलजी ने क्या किया, फिर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया। सबको ध्यानपूर्वक सुनते रहिएगा। जो विवादित प्रश्न होते हैं उसमें बिल्कुल जाने का प्रयास मत करिएगा। वैसे विवादित बातों पर प्रश्न कमीशन करता भी नहीं। तो मैं आप लोगों को अलाउद्दीन खिलजी समझा रहा था। प्रतिदिन क्लास स्टार्ट होने से पहले आप देखते होंगे कि यहां पर आपको मैप दिखता है और वो भी वर्ल्ड मैप। दरअसल मैं चाहता हूं कि आप लोग की जो समझ है वो बहुत डेवलप हो। आप किसी भी घटना को तत्कालीन समय के वैश्विक परिप्रेक्ष्य में देख सकें। मैंने पहले ही क्लास में आपको बताया था कैसे मुस्लिम शासकों ने यूरोपियंस का रास्ता रोका और इस बात का अमेरिका पर क्या प्रभाव पड़ा, भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। ऐसा मैं इसलिए भी करता हूं, आप देखिए जब तक भारत के लोग अदूरदर्शी थे, भारत तक ही सीमित थे, जो कुछ भारत में देखते थे वही सोचते और समझते थे। उन्हें पता नहीं था दुनिया में क्या चल रहा है, क्या नए नए विचार आ रहे हैं, क्या नई टेक्नोलॉजी आ रही है।
वो दुनिया को समझ नहीं पाए और मुट्ठी भर आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण करके भारतीयों को बेवकूफ बना करके और खूब लाभ प्राप्त करते रहे। पूरा का पूरा मॉडर्न हिस्ट्री आप लोगों ने पढ़ा और आपने देखा होगा कि कैसे लोग भारतीयों को ही बेवकूफ बनाकर उनको अपनी सेना में भर्ती करके भारत को ही जीत कर और भारत को लूट कर कंगाल बना गए। तो वर्तमान समय में इतिहास में जो गलतियां हुई हैं उससे सीखते हुए आगे बढ़ना है। अलाउद्दीन खिलजी क्या करने वाला है ये मैं आपको समझाने चल रहा हूं। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में मैंने कहा था, क्योंकि अभी अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान बन चुका है और अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान बन चुका है तो फिर जो चाहे वो कर सकता है। उसको पांच साल बाद जनता का वोट नहीं चाहिए होता था। उस समय के जो सुल्तान थे वो अपनी मनमानी करते थे, वो जनता की इच्छा पर या उनकी इच्छा के हिसाब से शासन नहीं चलाते थे, वो जनता की इच्छा पर नहीं निर्भर थे। तो ऐसे में अपने मन की करेगा, जो उसको आवश्यक लगेगा वही करेगा। क्या करेगा, किस बात की आवश्यकता है अलाउद्दीन खिलजी को, यही बातें मैं आपको समझा रहा था। कुछ और डिटेल से आगे बढ़ता हूं। अलाउद्दीन खिलजी जैसे ही सुल्तान बना, मैंने आपसे कहा था क्योंकि यह व्यक्ति उत्तर भारत में बैठता है और उत्तर भारत में एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छा होता था, पॉपुलेशन भी बहुत अच्छी थी। यद्यपि इस बात का भी अपना कारण है, उत्तर भारत में जनसंख्या ज्यादा है, एग्रीकल्चर ज्यादा होता है, उसका भी कारण है। आप अगर ध्यान से सोचें तो आप समझ पाएंगे, प्राचीन काल में एग्रीकल्चर बरसात के पानी पर निर्भर रहता था या नदियों के जल से खेत की सिंचाई होती थी। अब नदियां तो उत्तर भारत में भी थी, दक्षिण भारत में भी थी। अंतर यह था कि हिमालय से जो नदियां निकलती हैं, क्योंकि हिमालय की चोटियां बर्फ से ढकी हुई हैं, अब सोच करके देखो साउथ इंडिया की जो नदियां हैं वो गर्मियों में सूखने लग जाएंगी, लेकिन उत्तर भारत की नदियां बर्फ पिघलेगी हिमालय की चोटियों की, पानी आएगा नदियों में, तो उत्तर भारत की नदियां वर्ष भर सूखती नहीं थी, उसमें पानी भरा रहता था। एक कारण यह भी है कि उत्तर भारत में मैदानी भाग है, खेती योग्य अच्छी भूमि है यहाँ पर। अब पानी की व्यवस्था थी, खेती अच्छी हो जाती थी, तो जाहिर सी बात है ज्यादातर लोग यहाँ खेती करते गए, यहाँ पर बसते चले गए, तो जनसंख्या ज्यादा हो गई यहाँ की। और आज उसी का लाभ प्राप्त कर रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी जैसे लोग। इसको लगा कि शासक बनने के बाद क्यों ना मैं यहाँ के लोगों से बहुत टैक्स लूं, अपनी इनकम बढ़ाऊं, क्योंकि मैं बता चुका हूं दुनिया जीतना है तो बहुत बड़ी सेना बनानी है इसे। और आज के बाद ये अपनी इनकम बढ़ाने के लिए जो कुछ किया, सबसे पहला कार्य है इसने कर में वृद्धि की।
अच्छा, कर में वृद्धि की वो तो एक बात है, ऐसे ऐसे कर लिए कि आप अगर सोचेंगे तो आपको जोकिंग लगेगा। मकान कर, यदि कोई मकान बनवाता है तो ये भाई साहब उससे कर लेते थे। यहां तक कि चराई कर, मतलब भारतीय यदि पशुओं को चराने जाता है खेतों में तो सुल्तान के हिसाब से सारी जमीन उसकी, पशुओं को भी चराना है तो उसका कर दो। इस तरह से चराई कर अलाउद्दीन खिलजी 50% से लेकर के 80% तक कर लेता था। आप दस हजार रुपए कमाते हैं तो 5 से 8 हजार तक अलाउद्दीन खिलजी को दे दें, बचा 2000 आपके पास, उतने में घर चलाना मुश्किल होगा। पर आपका घर चले ना चले अलाउद्दीन खिलजी का क्या जाता है, उसका अपना स्वप्न पूरा होना चाहिए। अलाउद्दीन खिलजी ने 50 से 80 प्रतिशत, प्रतिशत तक कर लोगों से वसूला। अच्छा, आगे समझिए क्या हुआ। आप लोग को अच्छे से याद होगा, बहुत पहले इल्तुतमिश जैसे लोग अपने अधिकारियों को जमीन देते थे, उनके कार्य के बदले कैश में सैलरी देने की बजाय जमीन देते थे कि जाओ टैक्स वसूल लेना। अलाउद्दीन खिलजी ने इस नीति को उलट दिया। अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, जो सरकारी जमीन थी उसको अपने पास लेना शुरू किया। सरकारी जमीन को खालसा जमीन कहा जाता था, ऐसे में खालसा जमीन का विकास हुआ। आज के बाद जब इसके पास सरकारी जमीन बढ़ेगी तो आप समझ सकते हैं, मैंने कहा है कि जितनी ज्यादा जमीन होगी ये ऑलरेडी वहां से टैक्स लेगा, टैक्स बढ़ा करके लेगा तो इसकी आमदनी में वृद्धि होगी। अब इसने एक कार्य और भी किया। ये पहला ऐसा व्यक्ति है जिसने एक बड़ी सेना बनाने की दिशा में ही कदम नहीं बढ़ाए, इसने केंद्र में एक बड़ी सेना रखी। ये पॉइंट ऐसे हैं, बार-बार यहां से प्रश्न आता है। इस व्यक्ति ने केंद्र में एक बड़ी सेना रखी। मैंने आप लोगों को समझाया था कि जो बलबन था उसने गुप्तचर विभाग का गठन किया था कि कोई उसके खिलाफ विद्रोह करना चाहे तो उसे समय से पहले पता चल जाए। अलाउद्दीन खिलजी को देखिए, इसकी सेना में कोई गुप्तचर ना घुस जाए, इसके लिए यह व्यक्ति सैनिकों का हुलिया लिखवाता था। उस समय पर कैमरा तो होता नहीं था कि किसी की फोटो खींच करके फिर उसको फॉर्म पर चिपका दिया जाता और पता चल जाता ये व्यक्ति दिखता कैसा है। उस समय हुलिया लिखवाया जाता था कि व्यक्ति कैसा दिखता है, सिपाही कैसा दिखता है। घोड़ों पर दाग लगाना शुरू किया, एक प्रकार का चिन्ह कि ये अलाउद्दीन खिलजी के घोड़े हैं। ऐसे में किसी भी गुप्तचर का या दुश्मन सेना का कोई सैनिक अलाउद्दीन खिलजी की सेना में आसानी से नहीं घुस पाएगा।
टैक्स ज्यादा लेकर इनकम बढ़ा रहा है, आर्मी भी बढ़ा रहा है, और भी कुछ ऐसे कार्य कर रहा है जिससे इसको धोखा देना आसान ना हो। साथ ही साथ अलाउद्दीन खिलजी ने, साथ ही साथ अलाउद्दीन खिलजी ने वरीद ए मुमालिक, मैंने बताया था गुप्तचर विभाग था ये, वरीद ए मुमालिक विभाग जो गुप्तचर विभाग कहा जाता था, ऑलरेडी वो तो इसके पास है ही, ये उसको और बेहतर बनाएगा। और यह ऐसा व्यक्ति है क्योंकि इसने एक बहुत बड़ी सेना बनाई, तो मैंने कहा था कि सेना को सैलरी देना पड़ेगा। आप जरा सा ध्यान से मेरी बात सुने, क्या सारे लोग मेंटली प्रेजेंट होकर मुझे सुन रहे हैं? एक बार यस लिख दें, मैं थोड़ा सा और डीप में जाकर कॉन्सेप्ट आपको समझा दूँ। बताएँ, आप लोगों तक मेरी आवाज क्लियर पहुँच रही है? सारे लोग मेंटली प्रेजेंट हैं? वेरी गुड, सभी लोग मेंटली प्रेजेंट हैं। नीलम, प्रियंका, नीरज, प्रवीण, कृष्णा, बहुत तेजी से <laughs> कमेंट आपके आ रहे हैं, मैं नाम भी नहीं देख पा रहा। चलिए, आप सभी मेंटली प्रेजेंट हैं, क्योंकि अब इस व्यक्ति को बड़ी सेना रखनी है, बहुत पैसे की आवश्यकता है, तो ये अपनी इनकम बढ़ा रहा है, सेना को भी बढ़ा रहा है। लेकिन आप इसका दिमाग देखें, यह ऐसा व्यक्ति है जिसने अपनी आर्मी को सैलरी कम दिया, आर्मी की सैलरी घटा दी। अब आप सोच रहे होंगे कि सैलरी घटा देगा तो कौन इसकी आर्मी में जाएगा, क्यों ड्यूटी करेगा। इसने क्या किया, आप इसका माइंड लेवल समझिए, इसकी चालाकी समझिए। यदि एक सिपाही को दस हजार रुपए महीने की सैलरी दी जाती रही हो और अलाउद्दीन खिलजी सैलरी घटाकर पांच हजार कर दे, तो सोच करके देखो उतने ही पैसे में आर्मी डबल हो गई कि नहीं। पहले दस हजार में एक सिपाही थे, अब दस हजार रुपए में दो सिपाही होंगे, इसकी सेना डबल हो जाएगी। और अलाउद्दीन खिलजी ने बड़ी चतुराई से बाजार व्यवस्था का गठन किया, बाजार व्यवस्था, और बाजार व्यवस्था का गठन करके उस पर नियंत्रण स्थापित किया। दिल्ली के आसपास एक ऐसा मार्केट बनाया गया था। अभी तो आर्मी की सैलरी बहुत अच्छी है, कुछ वर्ष पूर्व आर्मी की सैलरी बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन आर्मी को इतनी फैसिलिटी दी जाती थी सरकार की तरफ से, आज भी कम पैसे में कैंटीन से ब्रांडेड सामान मिलता है आर्मी वालों को। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार व्यवस्था बनाकर ऐसा नियंत्रण किया कि कोई भी मिलावट का सामान वहाँ नहीं बिकेगा, सामान क्वालिटी वाले बिकेंगे, कम से कम पैसे में आर्मी वालों को सामान उपलब्ध होगा। फैसिलिटी बढ़ा दिया। यहाँ तक कि यह ऐसा व्यक्ति है बाजार व्यवस्था के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट ही बना दिया, दीवाने रियासत। आपसे पूछा जाता है दीवाने रियासत विभाग का गठन किसने किया था?
एक पद है देखिए इसका, ये दीवानी रियासत विभाग जो बाजार विभाग है, बाजार से संबंधित इसका गठन किया। एक और पद है साहना ए मंडी, ये साहना ए मंडी है और साहना ए मंडी बाजार का अधिकारी होता था, इसे समझो आप। यह व्यक्ति बाजार पर नियंत्रण स्थापित कर रहा है। इतना ही नहीं, आमदनी बढ़ाने के बाद, सैनिक शक्ति बढ़ाने के बाद अभी ये क्या करेगा वो तो मैं डिटेल से पढ़ाऊंगा। कुछ कार्य जो दिल्ली में इसने किया वो देख लीजिए। जैसे इस व्यक्ति ने दिल्ली में सीरी का किला बनाया। सीरी, मैं स्पष्ट बोल रहा हूं, सुन लीजिए, सीरी का किला बनाया। सीरी शहर की भी स्थापना की थी। अलाउद्दीन खिलजी की कैपिटल सीरी शहर थी। अलाउद्दीन खिलजी की राजधानी क्या थी? तो सीरी शहर थी, सीरी शहर थी। तो यहां पर क्या है, यहां पर अलाउद्दीन खिलजी ने कुछ और भी कार्य किया। सीरी शहर बनवाया दिल्ली में ही। जमैत खाना मस्जिद आपसे पूछा जाता है, जमैत खाना मस्जिद, हजार सितून का महल, हजार सितून का महल अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया। कुछ कार्य हैं आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए मैं चर्चा कर रहा हूं। बस सीधा बढ़ जाते हैं इसके उद्देश्य की तरफ। जो इसका उद्देश्य है उसको पूरा करने का प्रयास यह व्यक्ति कैसे करेगा, कैसे करेगा। सीरी शहर अलाउद्दीन खिलजी की अपनी राजधानी थी और वहीं से यह व्यक्ति अपने उद्देश्य को पूरा करने का प्रयास करेगा। और जैसा कि मैंने कहा, अलाउद्दीन खिलजी अपनी सैन्य शक्ति बढ़ा रहा था। ऐसे में अलाउद्दीन खिलजी ने पांच सेनापति बनाए थे। अपनी सेना संभालने के लिए पांच सेनापति बनाए थे उसने। पांच सेनापतियों का जो नाम है वो है, एक तो था जफर खान। मैं आप लोगों को मंगोल आक्रमण के बारे में बताता रहा हूं। ये जफर खान ऐसा व्यक्ति है जिसने कई बार मंगोल आक्रमणकारियों को हराया था। इसके नाम से मंगोल डर जाते थे, इतना खौफ था इसका मंगोलों में। एक अन्य सेना सेनापति था उलूग खान, एक नुसरत खान, एक मलिक काफूर, जिसे हजार दिनारी कहा जाता था। जैसे किसी को दस हजार रुपए में कोई सामान है, एक पेन है दस हजार रुपए में खरीदी जाए तो पेन का नाम रख दो दस हजारी। दीनार उस समय की मुद्रा थी और दीनार दस ये हजार दीनार में खरीदा गया था, इसीलिए मलिक काफूर को हजार दीनारी कहा जाता था। और मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी के सेनापतियों में ऐसा सेनापति है जिसने दक्षिण भारत को जीता था। मैं आपसे बता चुका हूं, साउथ इंडिया पर अटैक करके उस पर नियंत्रण करना बहुत कठिन कार्य है, वहां जा करके जीत हासिल करना बहुत कठिन कार्य था। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी का एक सेनापति ऐसा था जो जीत हासिल किया था। कैसे किया था ये मैं आप लोगों को समझाऊंगा, ये आप लोगों को समझाऊंगा। तो अलाउद्दीन खिलजी के कई सेनापति थे जिनका नाम मैंने लिया। अलाउद्दीन खिलजी के समय पर सर्वाधिक मंगोल आक्रमणकारियों ने आक्रमण किया था भारत पर, सबसे ज्यादा संख्या संख्या में।
अलाउद्दीन खिलजी के समय में आक्रमण हुआ और अलाउद्दीन खिलजी के समय में जो मंगोल आक्रमणकारी थे, समय पर जो मंगोल आक्रमणकारी थे वो ऐसे हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है वर्ष, यहाँ पर मंगोल आक्रमणकारी। 1298 एडी में कादर खान आया, 1299 में सल्दी आया, 1299 में कुतलू ख्वाजा, कुतलू ख्वाजा और तारगी आया, 1303 में एक बार फिर से तारगी आया था, 1305 में अली बेग, 1306 में कंक इकबाल, 1306 में फिर कंक इकबाल। बहुत ज्यादा नाम पर मत जाइएगा। आपसे ज्यादातर प्रश्न ये पूछा जाता है कि सर्वाधिक मंगोल आक्रमण किस मुस्लिम शासक के समय में हुए, तो क्या उत्तर देंगे? कमेंट करके बताएं। सर्वाधिक मंगोल आक्रमण भारत में किस मुस्लिम शासक पर हुए थे, कमेंट करके बताएं। हाँ बिल्कुल विनीत जी, अभी चर्चा करता हूं मैं उसकी। अलाउद्दीन, ये किस मुस्लिम आक्रमणकारी के समय पर मंगोलों ने सर्वाधिक बार भारत पर आक्रमण किया? बिल्कुल अलाउद्दीन खिलजी के समय पर, अलाउद्दीन खिलजी के समय पर। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है उसे सर्वाधिक बार मंगोल आक्रमण का सामना करना पड़ा और जो मंगोल आक्रमणकारियों में प्रमुख नेता था उसका नाम हुआ करता था दवा खान। दवा खान, ये भी याद रखिएगा। अच्छा एक बात और, आप सभी को याद होगा बलबन ने पाकिस्तान क्षेत्र में कतारबद्ध किले बनवाए थे। अलाउद्दीन खिलजी ने उन सभी किलों का मेंटेनेंस करवाया, लाहौर का, दीपालपुर का, मुल्तान का, सुमन का, समाना का और उच्च का। अलाउद्दीन खिलजी ने उन किलों का पुनर्निर्माण भी करवाया। कुल मिला जुला के ये समझ लो, जब तक आप अपनी सीमा को सुरक्षित नहीं रख सकते तब तक आप अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए योजना नहीं बना पाओगे। जब आपका घर ही पड़ोसियों के आक्रमण से सुरक्षित नहीं हो तो घर से निकल करके तैयारी करके अधिकारी बनने के लिए प्रयास कहां से कर पाओगे आप? कुछ ऐसा ही है। अलाउद्दीन खिलजी अपनी महत्वाकांक्षा के हिसाब से तब कार्य कर पाएगा जब ये विदेशी आक्रमणकारियों से अपनी सीमा को सुरक्षित रखे। यद्यपि मंगोलों ने इस पर कई बार आक्रमण किया, लेकिन इसने पाकिस्तान साइड के जो बलबन द्वारा निर्मित किले थे उनका पुनर्निर्माण करवा के मंगोल आक्रमण को रोकने में सफल रहा। उम्मीद करता हूं आप लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे। हाँ बिल्कुल, पाकिस्तान क्षेत्र में थे ये जो समय के किले हैं। अच्छा अब सुनिए अलाउद्दीन खिलजी ने जो कार्य किए और जो और महत्वपूर्ण बातें हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, अब उसको ध्यान से समझ लीजिए।
मैं आप लोगों से बार-बार कह चुका हूं कि दिल्ली में बैठ करके दक्षिण भारत पर कंट्रोल करना दुष्कर कार्य था, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी का दिमाग देखो आप, जो ये माइंड का यूज कर रहा था, इसको लगा दक्षिण भारत पर कंट्रोल तो नहीं कर सकते हम, लेकिन इतना सोना चांदी है वहां पर तो लूट तो सकते हैं। अब जो कुछ मैं बता रहा हूं इस पर भी प्रश्न पूछा जाता है। इस व्यक्ति ने साउथ इंडिया पर कंट्रोल करने का नहीं, सिर्फ लूटने का प्लान बनाया। योजना समझो आप, सारे लोग मेंटली प्रेजेंट हैं, सारे लोग मेंटली प्रेजेंट हैं, यस लिखें, बढ़िया। इस व्यक्ति ने उत्तर भारत पर कंट्रोल रखते हुए, अपनी इनकम बढ़ाते हुए, सैन्य शक्ति बढ़ाते हुए दक्षिण भारत को लूटने का प्लान बनाया। दक्षिण भारत को लूट कर आमदनी बढ़ाएगा, फिर सैन्य शक्ति और बढ़ाएगा। इसके बाद सिकंदर बनने का स्वप्न पूरा कर सकता था कि नहीं ये आप अगर समझ पा रहे हो, जिस प्रकार की योजना है इसकी, आराम से सिकंदर बनने का स्वप्न पूरा कर सकता था कि नहीं ये? यस या नो में उत्तर दें, यस या नो, यस या नो। अपना स्वप्न पूरा कर सकता है कि नहीं ये? यस या नो में उत्तर दें। चलिए सारे लोग यस लिख रहे हैं। अब और ध्यान से मेरी बात को सुनिए। वैसे तो मैं आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, एग्जाम ओरिएंटेड मटेरियल देने के लिए, आपका फैक्चुअल नॉलेज बढ़ाने के लिए लगातार बोलता रहता हूं, आपको समझाता रहता हूं। मुझे पता है कि आपके पास वीडियोस पड़ा रहेगा और आप लोग दोबारा देख करके सारे पॉइंट नोट कर सकते हैं, लेक्चर को रिवाइज कर सकते हैं। इसीलिए मैं कम समय में ज्यादा से ज्यादा आपको पढ़ाने का प्रयास करता हूं। ये योजना आपकी भी होनी चाहिए। जिस दिन कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा गेन करने का, ज्यादा से ज्यादा पढ़कर उसको दिमाग में रखने का आपने कार्य करना शुरू कर दिया, मतलब आपको सिलेक्शन में ज्यादा टाइम लग ही नहीं सकता। याद रखना, आपको कम समय में यदि कोई सिलेक्ट कर सकता है तो आपकी मेहनत और आपकी योजना, आप किस प्रकार की प्लानिंग बना करके सफलता की तरफ बढ़ रहे हैं, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तैयारी करने वाले बहुत हैं, बट कुछ लोगों को कम से कम समय में सफलता मिलती है, कुछ को टाइम लगता है। अंतर क्या है दोनों में? माइंड लेवल का अंतर नहीं होता। सामान्य दिमाग के लोग भी इस एग्जाम में झंडा गाड़ते हैं। अभी देखिए एक रिजल्ट आया, दोनों आंख से अंधा व्यक्ति जिसको घर वाले तक कह रहे थे कहीं छोड़ दो भीख मांगेगा ये, उसने राजस्थान पीसीएस में रिजल्ट दिया। तो आप समझ सकते हैं बात यहां पर प्लानिंग की है, आप किस तरह की प्लानिंग का इस्तेमाल करते हैं।
तो यहां पर अब समझिए अलाउद्दीन खिलजी ने किया क्या। उत्तर भारत में यदि कोई शासक विद्रोह करता है तो अलाउद्दीन खिलजी उसके विद्रोह को समाप्त करेगा। दक्षिण भारत को लूट लूट करके अपना खजाना बढ़ाएगा, फिर सैन्य शक्ति बढ़ा करके दुनिया जीतेगा और सिकंदर बन जाएगा, ऐसा इसको लगता था। अब क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आप आगे का लेक्चर सुनेंगे तब पता चलेगा। अगर सब कुछ अपने ही सोचने से हो जाए तो बात ही अलग हो। अलाउद्दीन खिलजी ने भारतवर्ष पर कई आक्रमण किए, भारत में रह करके जगह जगह आक्रमण किए। इसके सारे आक्रमण जो हैं मैं आपको समझाने चल रहा हूं, ध्यान से सुनना क्योंकि यहां से प्रश्न आते हैं, यहां से प्रश्न आते हैं। अलाउद्दीन खिलजी जो है, जब इसका आक्रमण शुरू हुआ तो अलाउद्दीन खिलजी ने, देखो यहां पर लिखा हुआ है वर्ष, किस वर्ष आक्रमण हुआ, राज्य, जिस राज्य पर आक्रमण होता था, यहां पर लिखा हुआ है वहां का राजा कौन था। ध्यान से सुनते रहना, मैप पर मैं आपको इतिहास पढ़ाता रहा हूं तो अपने माइंड में थोड़ा सा मैप याद करना आप। जैसे मैं कहूं गुजरात पर आक्रमण तो सोचना दिल्ली से गुजरात किस तरफ, मैं कहूं चित्तौड़ पर आक्रमण तो सोचना दिल्ली से चित्तौड़ किस तरफ। बाकी बातें अभी क्लियर कर दूंगा मैं, बाकी बातें अभी क्लियर कर दूंगा। तो देखिए क्या हुआ, अलाउद्दीन खिलजी ने 1298 में गुजरात राज्य पर आक्रमण किया। इस समय यहां के शासक थे राय कर्ण अथवा कर्ण सिंह बाघेला अथवा कर्ण सिंह बाघेला। इनका नाम था राय करण सिंह, राय करण सिंह अथवा कर्ण सिंह बाघेला। ये हार गए, हार करके भाग गए। इनकी पत्नी कमला देवी जो बेहद खूबसूरत थी, उनसे अलाउद्दीन खिलजी ने शादी कर ली। गुजरात पर अलाउद्दीन खिलजी का कंट्रोल। 1301 एडी की बात है, जिस रणथंभौर के किले को देख करके अलाउद्दीन खिलजी के ससुर जी भाग खड़े हुए थे, अलाउद्दीन खिलजी ने वहां आक्रमण किया और 1301 ईस्वी में यहां के शासक हुआ करते थे हम्मीर देव, जो कि हार गए। अलाउद्दीन खिलजी की एक और सफलता 1303 ईस्वी की बात है। 1303 ईस्वी की इसने अटैक किया बंगाल पर। इस समय बंगाल का जो शासक हुआ करता था उसका नाम था शमसुद्दीन। 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया तेलंगाना पर। आज तेलंगाना एक स्टेट बन चुका है, पर कभी एक क्षेत्र था। इसने तेलंगाना पर हमला किया और तेलंगाना के शासक हुआ करते थे प्रताप रुद्रदेव। यद्यपि इसको कुछ खास सफलता नहीं मिली। अभी तेलंगाना की चर्चा आगे करूंगा मैं, तेलंगाना की चर्चा आगे करूंगा। देखो सुनते रहो, परेशान मत होना कि सर इतने फैक्ट क्यों बता रहे हैं।
बेटा कमीशन की जो डिमांड है आपको वही पढ़ा रहा हूं मैं, बताने को तो बहुत कुछ है यहाँ पर, इतिहास एक बहुत बड़ा विषय है, आप पढ़ाते रह जाओ। कम से कम समय में सबसे काम की बातें कर रहा हूं मैं, और जब तक इतना ध्यान से सुनकर इसे याद नहीं करोगे कल्याण नहीं होने वाला, ये भी समझ लेना। अब चाहे इसको एक साल में सब कुछ क्लियर करके याद करते हुए सिलेक्शन ले लो या आप चार साल लगा दो। नेक्स्ट जो अटैक है, अलाउद्दीन, परेशान मत होना, मेरा लेक्चर समाप्त होते होते सारी बातें क्लियर समझ में आपकी आ जाएंगी, बस अभी ध्यान से सुनते रहना। इस व्यक्ति ने 1303 एडी में, 1303 एडी की बात है, इसने अटैक किया चित्तौड़ पर, चित्तौड़ पर इसने अटैक किया चित्तौड़ पर। दरअसल व्यस्तता बहुत रहती है, मुखर्जी नगर में दिन भर बैक टू बैक क्लास होती है हम लोगों की, और ऐसे में आप लोगों के लिए जो मटेरियल बनवाया जाता है पीडीएफ, जैसा कि देख रहे हैं आप, जिन्होंने टाइप किया हुआ है उन्होंने काफ़ी मेहनत कर दी है, तो जो उनकी मेहनत में कमी है वहां मैं मेहनत कर ले रहा हूं। उद्देश्य है आपको आसानी से बात को समझाना, और उसके लिए हम सारे लोग पूरी मेहनत करने के लिए तैयार रहते हैं, आपके लिए समर्पित भी हैं। और आप लोग टीचर्स की मेहनत को समझते हुए, क्योंकि योजना सरकारी है तो सरकार के भी मेहनत और संकल्प को समझते हुए आप भी मेहनत करके खुद को सफल बनाकर हमारे उद्देश्यों को पूरा करें। आपकी सफलता हमारा उद्देश्य है, और आपका अगर उद्देश्य है तो आपका भी उद्देश्य, समर्पित होकर कार्य कर दो, बस कम समय में उद्देश्य पूरा हो जाएगा। फिर दूसरे भी उद्देश्य बनाने हैं लाइफ में, जिंदगी बहुत छोटी नहीं होती, एक उद्देश्य पूरा करने में जिंदगी गुजर जाएगी। बहुत सारे नए नए उद्देश्य बनाए, बनाने पड़ते हैं, चैलेंज जिंदगी में आता रहता है, तो जल्द से जल्द एक उद्देश्य पूरा करो, फिर दूसरा उद्देश्य आपका इंतजार कर रहा होगा। तो यहाँ पर क्या है कि 1303 ईस्वी में इसने अटैक किया चित्तौड़ पर। चित्तौड़ पर राजा थे रतन सिंह और रानी हुआ करती थी पद्मावती। यहाँ पर जो रानी हुआ करती थी बच्चों, इनका नाम था पद्मावती। अब यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल से सुनिए आप, थोड़ा सा डिटेल से सुनिए। एक पंडित जी हुआ करते थे, उनका नाम था राघव पंडित। अब उनको पता नहीं क्या समझ में आया, उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी से जाकर यह कहा कि सर, चित्तौड़ की जो रानी है पद्मावती, वो पूरे भारत की सबसे खूबसूरत महिला है। क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी गुजरात की रानी से शादी कर चुका था, तो उसको लगा कि अगर बहुत खूबसूरत महिला है तो चलकर मैं शादी कर लेता हूं। अलाउद्दीन खिलजी इसी उद्देश्य के साथ चित्तौड़ गया। लेकिन याद रखना ये चित्तौड़ है, इसको सही जानकारी नहीं थी चित्तौड़ के बारे में, वरना ऐसी गलती नहीं करता। ये चित्तौड़ गया। चित्तौड़ का किला पूरे राजस्थान में सबसे स्ट्रांग हुआ करता था, आप वहां जीत हासिल नहीं कर सकते। ये कई दिन तक जा करके चित्तौड़ किले को घेर करके बैठा रहा, सफलता नहीं मिल रही थी।
इसने दिमाग का प्रयोग किया, राणा रतन सिंह से जाकर मुलाकात की कि आपसे मिलना चाहता हूं। रतन सिंह मिले इससे, खूब आओ भगत की हमारे देश में अतिथि देवो भव वाला कॉन्सेप्ट रहा है। ऐसे में क्या है कि जो अलाउद्दीन खिलजी था वो रतन सिंह से मिलकर जब जाने लगा तो उसने रतन सिंह से कहा कि सर सुना है आपकी पत्नी बेहद खूबसूरत हैं, एक झलक देखना चाहता हूं। यदि अलाउद्दीन खिलजी रतन सिंह के महल में नहीं बैठा होता तो उसकी गर्दन धड़ से अलग होती। वो राजपूत थे राजस्थान के, छोड़ते नहीं, लेकिन क्योंकि वो रतन सिंह के घर में था इसलिए तुरंत रतन सिंह ने उसको मारा नहीं। कहा जाता है पद्मावती जी ने रतन सिंह जी को बुलवाया और यह प्रस्ताव रखा कि एक कार्य करते हैं, यदि आप ना करोगे तो युद्ध होगा, बहुत सारे राजपूत मारे जाएंगे। यद्यप राजस्थान के राजपूत मरने से नहीं डरते थे, ये बात पूरी दुनिया जानती थी। पद्मावती जी का कहना यह था कि यदि एक झलक ही देखना चाहता है, एक झलक दिखा दीजिए। अब आप ये कल्पना मत करिएगा कि फेस टू फेस जो है अलाउद्दीन खिलजी और पद्मावती जी को बैठाया जाएगा और एक दूसरे की हालचाल लेते हुए अलाउद्दीन खिलजी कहेगा मैडम आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, कभी दिल्ली घूमने आइए आपको कुतुब मीनार दिखाते हैं। पद्मावती जी भी बोले कि भाई साहब आपसे भी मिलके बहुत अच्छा लगा, चित्तौड़ आते जाते रहिएगा। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। आप लोगों ने मूवी देखी होगी पेशवा बाजीराव मस्तानी। मस्तानी पेशवा खड़े कहीं और होते थे, दिखते कहीं और थे। विज्ञान का विकास था, ऐसी टेक्नोलॉजी थी, ऐसा किया गया था। ऐसे ही पद्मावती जी दर्पण के सामने खड़ी होंगी, पर कई दर्पण ऐसे सेट थे कि उनकी छाया कहीं और भी दिखाई पड़ेगी, वो कहीं और पर भी दिखाई पड़ेगी, बस दर्पण में। और इस तरह से अलाउद्दीन खिलजी को एक झलक, एक झलक, विनय चौधरी <laughs> विनय विनय चौबे जी <laughs> आपकी हंसी का कारण समझ गया मैं। तो क्या है कि उसी दर्पण में पद्मावती जी को अलाउद्दीन खिलजी ने देखा। अब अलाउद्दीन खिलजी माइंड में ये सेट कर बैठा कि इनसे शादी करूंगा मैं, सिकंदर बनने वाला स्वप्न बाद में पूरा किया जाएगा, शादी करूंगा मैं। जब रतन सिंह अलाउद्दीन खिलजी को छोड़ने महल के बाहर आए, किले से बाहर आए, अलाउद्दीन खिलजी ने रतन सिंह को किडनैप कर लिया, लेकर के दिल्ली आया। और वही घिसा पिटा विलेन वाला डायलॉग, राजा को ले जाओ रानी को लेके आओ। इसने ये प्रस्ताव रखा चित्तौड़ के राजपूतों के सामने। इसको लगा कि राजा का ज्यादा महत्व है, रानी का कम।
चित्तौड़ के राजपूत अपनी रानी को सौंप करके राजा को ले जाएंगे। इसको पता नहीं था कि भारत में राजा रानी तो छोड़ो, सबसे ज्यादा महत्व था महिला के सम्मान का। अब मैं इतिहास की बात कर रहा हूं। महिला के सम्मान के लिए पूरी लंका को विध्वंस कर दिया था भारत के लोगों ने। इंसान तो इंसान क्या, जंगलों से देखिए बंदर और भालू तक गए थे साथ देने। अन्याय के खिलाफ यदि कभी भी लड़ाई हुई, भारत के इंसान के साथ भारत के पशु पक्षी तक सपोर्ट करते थे सत्य का। ऐसा इतिहास में था। पूरी महाभारत हो गई। चित्तौड़ के राजपूत सम्मान के नाम पर मरना उनको कबूल था, एक बार नहीं सौ बार। यही वजह है कि कोई भी महिला विदेशियों द्वारा अपमानित ना की जाए। चित्तौड़ के राजपूत यदि युद्ध में हार जाते तो महिलाएं जौहर कर लेती थी। आप समझ सकते हैं कि वहां पर सम्मान किस स्तर का था, किस स्तर का सम्मान होता था। ऐसे में क्या हुआ, चित्तौड़ के राजपूतों ने प्लान बनाया। कुछ सौ राजपूत महिलाओं के मेकअप में साड़ियां पहनकर, तलवारें लेकर, पालकियों में बैठकर दिल्ली आए। मुझे लगता है कि यदि भारत का पुरुष कभी भी महिला के गेटअप में आ जाए, उसकी शक्ति कई गुना बढ़ जाती है। ये घटना मुझे याद आ रही है महाभारत में भीम जी एक कीचक नाम के बहुत ताकतवर व्यक्ति को मारने के लिए वो महिलाओं के गेटअप पे बैठे हुए थे और जैसे कीचक आया वहीं पर उसका चैप्टर क्लोज कर दिया। महिलाओं के गेटअप में रहते हुए अर्जुन, वो विराट नरेश के यहाँ यदि आपने कहानी सुनी हो, जो विराट का युद्ध हुआ था, पूरी कौरव सेना को हरा बैठे। ऐसी और भी कुछ घटनाएं हैं, मैं आपको बताऊंगा। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एक बार महिला बनकर के एक दुश्मन शासक के कैंप में घुसकर उसकी हत्या करके चले आए थे। मैं आपको बताऊंगा, अपना दिमाग आप अलग से अभी मत लगाइए। तो यहां पर क्या है, नहीं तो आप लोग अर्थ का अनर्थ कर देते हैं, है ना, तो <laughs> ये मैं नहीं चाहता। कुछ सौ राजपूत दिल्ली आए, किले के गेट पर खड़े होकर के राजपूतों ने कहा गेट खोलिए, पद्मावती जी को लेकर के आए हैं। अलाउद्दीन खिलजी के सैनिकों को लगा महिलाएं ही तो हैं, किले का गेट खोला गया और ऐसा पीटना शुरू किया राजपूतों ने अलाउद्दीन खिलजी की सेना को कि कुछ ही घंटों में अलाउद्दीन खिलजी की सेना को मारते काटते हुए राणा रतन सिंह को बचाकर यहां से राजपूत लेके चले गए। आप सोच भी नहीं सकते इस समय पर हुआ क्या। मैं आपको बता दूं, अलाउद्दीन खिलजी का मतलब इतने बड़े क्षेत्र का शासक, चित्तौड़ का मतलब इतने बड़े क्षेत्र का शासक।
अलाउद्दीन खिलजी की सैन्य शक्ति को धता बताते हुए रतन सिंह को लेके जाना ऐसे ही है जैसे बांग्लादेश के कुछ सिपाही अमेरिका पर अटैक करके अपनी किसी व्यक्ति को छुड़ा के लेके चले आए। ये राजपूत हैं। मुट्ठी भर राजस्थान के राजपूत लाखों की सेना पर भारी पड़ते थे। अभी इस घटना पर मूवी बनी थी पद्मावत। मुझे लगा कि हो सकता है मूवी में कुछ रियलिटी दिखाई गई हो, जैसा उस समय के राजस्थान के राजपूत लड़ते थे, पर मूवी देखने के बाद बड़ी निराशा हुई मुझे। मैं मन ही मन सोच रहा था कि काश ये मूवी साउथ इंडिया के किसी डायरेक्टर ने बनाई होती, वो बाहुबली टाइप से, तो आज पता चलता भारत के लोगों को कि लड़ते कैसे थे चित्तौड़ के राजपूत। पर अफसोस की बात, ऐसा हुआ नहीं। मुझे लगता है जिस तरह से मूवी में आज दिखाया जाता है अकेला व्यक्ति सैकड़ों को मार काट रहा है, वो रियल लाइफ में कभी चित्तौड़ के राजपूत किया करते थे। अफसोस की बात, भारत के इतिहास को रियल तरीके से लिखा कहां गया, छेड़छाड़ करके विदेशियों ने सब कुछ ध्वस्त कर दिया। भारत के बहादुरों की कहानियां मिटा मिटा करके कायरो ने अपनी जीत की झूठी विजय और शान में बहुत कुछ लिखवा दिया। अब ये मत सोचना कि सर इमोशनल हो गए हैं, मैं आप लोगों को पढ़ाते हुए इमोशनल नहीं होता, मेरी अपनी शैली है, बस ये आपको समझाने का मेरा अपना तरीका है। जब रतन सिंह चित्तौड़ पहुंचे, चित्तौड़ का एक पड़ोसी राजा हुआ करता था, उसकी नीयत खराब थी। उसको लगा कि रतन सिंह है नहीं, बहादुर राजपूत है नहीं। अच्छा, इसी युद्ध में गोरा और बादल लड़ने आए थे चित्तौड़ से। कल कोई बच्चा पूछ रहा था, कहते हैं कि वो गर्दन कट गई फिर भी धड़ लड़ता रहा। ये रियल घटना है। चित्तौड़ का पड़ोसी चित्तौड़ पर अटैक कर दिया जब रतन सिंह वहां नहीं थे। रतन सिंह वहां पहुंचे तो उनको बहुत बुरा लगा कि पड़ोसी ऊपर से बुरी नीयत, मेरी गैर हाजिरी में मेरे राज्य पर अटैक। अटैक करके राजा राणा रतन सिंह ने अपने पड़ोसी शासक को हराया, मार डाला, पर युद्ध में घायल हुए, वापस आए, बीमार पड़े और मर गए। अब मेरी कहानी को आप लोग पद्मावत मूवी से मत जोड़ना, मूवी अलग तरीके से बनाई जाती है इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, रियलिटी अलग होती है। इधर रतन सिंह मर चुके थे, अलाउद्दीन खिलजी गुस्सा था राजपूतों पर। जब राजा मर चुका हो तो राज्य में निराशा का माहौल था, नेतृत्व का अभाव था, और ऐसे ही समय पर अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर अटैक कर दिया। जो चित्तौड़ अलाउद्दीन खिलजी से कभी जीता ही नहीं जा सकता था, इन हालातों में अलाउद्दीन खिलजी वहां पर मार काट मचाया। महारानी पद्मावती जौहर करके मर गईं, बहुत सारी महिलाएं भी।
अलाउद्दीन खिलजी ने अपने बेटे खिज्र खान को, अपने बेटे खिज्र खान को चित्तौड़ का गवर्नर बनाया। और मैं आपको बताऊं, इसी ने चित्तौड़ का नया नाम बदल करके रख दिया था खिजराबाद। याद रखना, खिजराबाद चित्तौड़ का नया नाम है ये। अलाउद्दीन खिलजी ने इसका नाम चेंज कर दिया। और आपको मैं बता दूं, ये जो घटना मैंने आपको बताई अभी, अभी आगे और चर्चा करूंगा। अलाउद्दीन खिलजी का एक मित्र, इनके दरबार का कवि था मीर खुसरो, उसने एक किताब लिखी है खजाइनुल फुतूह। सुनो, अभी बोर्ड पे भी मैं दिखा दूंगा। खजाइनुल फुतूह, खजाइनुल फुतूह में दो कैरेक्टर हैं, एक का नाम है सुलेमान, दूसरे का नाम है सैबा। सुलेमान मतलब अलाउद्दीन खिलजी का कैरेक्टर, सैबा मतलब यहाँ पद्मावती जी का नाम है जो उसने लिखा, और उसने कल्पना करके एक लव स्टोरी लिख डाली खजाइनुल फुतूह में। अलाउद्दीन खिलजी का नाम बदलकर, पद्मावती जी का नाम बदलकर अलाउद्दीन खिलजी को प्रसन्न करने के लिए स्टोरी लिखी, और उसी बुक से कुछ पॉइंट निकालकर संजय लीला भंसाली अपनी मूवी में यूज करना चाहते थे जब पद्मावती जी पर मूवी बन रही थी। बहरहाल राजस्थान के राजपूतों ने संजय लीला भंसाली का स्वागत कैसे किया था आपसे छिपा नहीं है। बड़ी समस्या हुई और भंसाली को अपना कदम पीछे खींचना पड़ा। और क्यों नहीं विरोध करते? जिन्हें आदर्श माना जाता है राजस्थान में, आप राजस्थान में जाकर के उसी कहानी से छेड़छाड़ कर रहे हैं तो आपका तो पिटना तय था। और भंसाली के साथ वही हुआ जो मैं आपको समझा रहा हूं। इस घटना पर बहुत वर्ष बाद मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत नाम की पुस्तक लिखी है, और मैं आपको पद्मावत किताब की ही बात बता रहा हूं। देखो, जब कोई विद्वान किसी शासक के समय में बुक लिखता है तो वो शासक के हिसाब से लिखेगा, उसे नाराज नहीं कर सकता। और जब कोई बहुत समय बाद किसी घटना पर बुक लिखे तो उस समय तो कोई शासक विरोध करने वाला है नहीं, पुराने समय वाला तो कुछ भी लिख सकता है वो। इसीलिए अमीर खुसरो की किताब कुछ और कहती है, लेकिन मलिक मोहम्मद जायसी की किताब कुछ और कहेगी। मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह सूरी का समकालीन था। पंद्रह सौ उनतालीस चालीस ईस्वी की बात आपको बता रहा हूं मैं, और अभी चल रहा है लगभग तेरह सौ ईस्वी। मलिक मोहम्मद जायसी लगभग डेढ़ सौ साल बाद किताब लिखेंगे, डेढ़ सौ क्या, लगभग ढाई सौ साल बाद। तो आप इस बात को समझिए मैं क्या कहने का प्रयास कर रहा हूं। सर फिर क्यों कहते हैं कि मूवी समाज का आईना है, जब सारा इतिहास ही चेंज कर देते हैं? अब समस्या तो है, समस्या तो है, पर क्या क्या किया जा सकता है। हाँ, राजमाता थी राजस्थान की, बिल्कुल। तो यहाँ पर क्या है कि ऐसे में अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर विजय हासिल की।
1305 ईस्वी की बात है, अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा पर अटैक किया, यहाँ के शासक थे महलक देव। 1307 ईस्वी में देवगिरी पर आक्रमण करवाया, यहाँ के शासक थे राम चंद्र देव। अब एक बात मैं आपसे क्लियर बता दूं, नॉर्मली किसी को कमजोर कहना है तो लोग कमेंट में उसे हिजड़ा बोल देते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के यहाँ भी एक हिजड़ा था और सारे सेनापतियों में सबसे शक्तिशाली वही मलिक काफूर। गुजरात आक्रमण के दौरान मिला था वो। कुछ लोग कहते हैं अलाउद्दीन खिलजी से उसके संबंध नॉर्मल नहीं थे, कुछ लोग अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी तक कहते हैं उसे। बहरहाल इमोशन को जगह ना देते हुए दिमाग में आप बस इतना समझ लो कि अलाउद्दीन खिलजी का सबसे ताकतवर सेनापति था वो, और वही ऐसा सेनापति है जिसने साउथ इंडिया पर अटैक करके बार-बार उसे लूटा। आपसे पूछा जाता है वो कौन सा अलाउद्दीन खिलजी का कमांडर था जो साउथ इंडिया में विजय हासिल किया? वो मलिक काफूर है। मलिक काफूर साउथ में बार-बार अटैक करता था। 1307 में देवगिरी पर अटैक हुआ, 1308 ईस्वी में सिवाना पर अटैक हुआ, शासक थे शीतल देव। 1309 ईस्वी में मलिक काफूर ने ही तेलंगाना पर अटैक किया, यहाँ का शासक था प्रताप रुद्रदेव, और रुद्रदेव ने ही काफूर को पहली बार कोहिनूर हीरा दिया था, कोहिनूर डायमंड। आप कोहिनूर हीरे की कहानी जानते होंगे। पहली बार मलिक काफूर को प्रताप रुद्रदेव ने दिया हीरा। दरअसल वो अपने राज्य को लूटने से बचाने के लिए बहुत सारा सोना चांदी हीरा जवाहरात मलिक काफूर को दिए थे, तो काफूर उसको अलाउद्दीन खिलजी को दे देगा। यहां पर भी मलिक काफूर यानी अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति को विजय हासिल हुई। इसके बाद वर्ष, राज्य, राज्य और राजा की बात की जाए तो 1310 ईस्वी में होयसल राज्य पर मलिक काफूर का अटैक है। कर्नाटका में था ये, कैपिटल द्वार समुद्र, इसकी राजधानी द्वार समुद्र थी। यहाँ का शासक हुआ करता था वीर बल्लाल थर्ड। यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी को जीत हासिल हुई। सुनते रहो, अभी मैं क्लियर कर दूंगा क्या बताना चाहता हूं। इसके बाद 1311 ईस्वी में फिर से देवगिरी पर अटैक, शासक हैं रामचंद्र देव के पुत्र शंकर देव या सिंहन देव। 1311 ईस्वी में मदुरई पर अटैक, जो कि तमिलनाडु में है, यहाँ के शासक थे वीर पांड्य। एक छोटी सी कहानी यहां पर सुन लीजिए। वीर पांड्य के भाई थे सुंदर पांड्य। सुंदर पांड्य ने ही मलिक काफूर को बुलाया था कि वीर पांड्य को मार डालो, शासक मैं बन जाऊं। मलिक काफूर लूटना चाहता था मदुरई को, तो मीर गया यह व्यक्ति।
लेकिन क्या है कि कई बार लड़ने में बहादुरी होती है, कई बार भागने में। कुछ लोग भागने को कायरता कह देते हैं, पर कई बार भागना समझदारी होती है, बहादुरी का कार्य है वो। और इस बात को बहुत अच्छे से जानते थे वीर पांड्य। जैसे अगर मैं बनारस का एग्जाम्पल लूं, मलिक काफूर अगर पहुंचता बीएचयू यूनिवर्सिटी के सामने तो वीर पांड्य भाग जाते लंका। मलिक काफूर लंका पहुंचता तो वीर पांड्य भाग जाते अस्सी घाट पर। फिर मलिक काफूर अस्सी घाट पर पहुंचता, वीर पांड्य वहां से भाग जाते फिर रेलवे स्टेशन बनारस के। मतलब कुछ इस तरीके से वीर पांड्य भागते रहे, मलिक काफूर उनको दौड़ाता रहा कि मलिक काफूर थक गया और थक करके वापस आ गया। आपसे पूछा जाता है कौन से एकमात्र शासक अलाउद्दीन खिलजी या मलिक काफूर से नहीं हारे, तो क्या नाम लेंगे? कमेंट करके बताएं क्या नाम लेंगे। कौन से एक शासक अलाउद्दीन खिलजी या उसके सेनापति वीर पांड्य से नहीं हारे, तो क्या नाम लेंगे आप? वीर पांड्य। वो वीर पांड्य हैं, लेकिन समस्या ये हो गई जहां जहां पर गया था मलिक काफूर वहां वहां के मंदिर ध्वस्त करके लूट लिए। और कहां कहां गया था मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनना। तमिलनाडु में वीरधुल से कांडोर, कांडोन से मदुरम, मदुरम से चिदम्बरम, चिदम्बरम से रामेश्वरम, ये सारे हिंदू धर्म के फेमस प्लेस थे। ऐसी कई जगह पर जाकर के मलिक काफूर ने मंदिर तोड़ तोड़ करके उनको लूटा। अब मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको बताता हूं, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, बहुत छोटा सा एक एग्जाम्पल लेता हूं, बात को समझिए। जैसे कई बार क्या होता है, जब वीरेंद्र सहवाग बैटिंग करते थे और जिस दिन वीरेंद्र सहवाग फॉर्म में हो, इतने चौके छक्कों की बरसात होती थी कि पूरी फील्ड में जब वो ग्रीन लाइट ग्रीन लाइन नहीं दिखाई जाती, ये चौका ये छक्का, तो पूरी फील्ड में लगता है कि चौका छक्का ही लगा है हर तरफ। ऐसे ही आप अलाउद्दीन खिलजी का अटैक देखो दिल्ली से राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, बंगाल, इतने आक्रमण हैं बार बार इसके कि आप अलाउद्दीन खिलजी का अटैक देखेंगे तो इधर देखिए आप तमिलनाडु तक जाकर के अटैक किया है, तमिलनाडु तक। मैंने कहा था जब उत्तर भारत पर अटैक हो रहा था तो साउथ इंडिया वाले सो रहे थे कि हमको क्या प्रॉब्लम है। अरे भाई साहब, प्रॉब्लम आपको भी होगी, आज नहीं तो कल होगी। जब तक पूरे भारत के लोग ये नहीं समझेंगे हम लोग भाई हैं, अगर एक भाई को प्रॉब्लम हुई किसी विदेशी आक्रमणकारी से तो सबको होगी, तब तक यही हाल होता रहेगा। भारत के लोग समझ नहीं पाए इस बात को।
अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मलिक काफूर ने और स्वयं अलाउद्दीन खिलजी ने भारत पर कई आक्रमण किए और उत्तर भारत पर कंट्रोल बना के रखते हुए दक्षिण भारत को बुरी तरीके से लूटते हुए अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी ताकत बढ़ा ली। कोई डाउट? कोई डाउट? यहां तक कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? कोई कंफ्यूजन हो तो बता दें। यहां तक कोई कंफ्यूजन हो तो बता दें आप लोग। कोई समस्या? यहां तक कोई समस्या है? यहां तक कोई समस्या है? यदि हो तो बता दें। नहीं है। कैसे हो सकती है, विद्वान लोग हैं आप। अच्छा ये बताइए, कितने लोग क्लास सुनते हुए सारे टॉपिक को समझते हुए प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहे हैं? जो लोग साथ ही साथ प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहे हो यस लिखें। सर प्लीज वीडियोज में लेक्चर नंबर लिखाया करें, it will help to search. अच्छा, लेक्चर नंबर नहीं लिखा है, ठीक है, मैं बोल दूंगा। इतने राज्य याद कैसे होंगे? सारे नहीं याद हो तो कुछ याद कर लीजिए अपने हिसाब से जो महत्वपूर्ण लगे। कुछ लोग लिख रहे हैं प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहा हूं मैं, कुछ लोग लिख रहे हैं नहीं कर रहा हूं। बेटा साथ ही साथ प्रीवियस ईयर सॉल्व करो। जब तक आप प्रीवियस ईयर सॉल्व नहीं करोगे कैसे समझोगे टीचर पढ़ा क्या रहे हैं और आपको किस तरीके से उसको तैयार करना है। आज के आज अलाउद्दीन खिलजी जो मैं पढ़ा रहा हूं, जा करके 20 साल तक सारे स्टेट पीसीएस में जितने भी प्रश्न हैं अलाउद्दीन खिलजी से सब देखना और विश्वास करो हर प्रश्न सॉल्व करने की स्थिति में होंगे आप। इससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है, इससे आप सही दिशा में तैयारी करते रहते हो। बहुत सारा मैटर छोड़ दोगे कि एक साथ पढ़ लेंगे तो ऐसा कोई समय आता ही नहीं कि एक साथ सब कुछ पढ़ डालो आप। धीरे धीरे करके, आप लोगों ने बचपन में वो कहानी सुनी होगी, सुनी होगी कछुआ और खरगोश वाली। बेटा खरगोश चाल मत चलो, अगर जीत हासिल करनी है तो कछुआ चाल चलो। आराम से पढ़ो, सटीक पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, मजबूत पकड़ बनाते हुए पढ़ो, ये बड़ी बात है, ये महत्वपूर्ण है। हाँ, घटना चक्र ही सॉल्व करना है, सबसे अच्छा तो वही है प्रीवियस ईयर के लिए। घटना चक्र सबसे बढ़िया है, उसी को आप लोग सॉल्व करें। तो अलाउद्दीन खिलजी ने कुछ इस तरह से अपनी शक्ति बढ़ा ली। अभी अभी मैं अमीर खुसरो की चर्चा कर रहा था, तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में ही अमीर खुसरो रहा करता था और अमीर खुसरो जो है ये अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी विद्वान था। अमीर खुसरो नाम के इस व्यक्ति ने, मैं कल बता रहा था, तबला और सितार का आविष्कार किया। आविष्कार किया। आप लोगों से प्रश्न पूछा जाता है, उर्दू भाषा का जनक है ये। अमीर खुसरो नाम का यह व्यक्ति खड़ी बोली का विकास किया था, उर्दू भाषा का जनक था। अमीर खुसरो नाम का यह व्यक्ति तुर्कुल्लाह कहा जाता था, अर्थात भारत का तोता, पैरट ऑफ इंडिया। यह व्यक्ति निजामुद्दीन औलिया का शिष्य हुआ करता था। यह निजामुद्दीन औलिया का शिष्य हुआ करता था। इतना अच्छा गुरु और शिष्य का प्रेम का उदाहरण मुझे तो दूसरा नहीं पता। बहुत घटना सुनी होगी आपने कि पति की डेथ हुई, पत्नी अगले दिन या कुछ दिन बाद गुजर गई, उस दुख को सह नहीं पाई। पारिवारिक रिश्तों पर तो आपने सुना होगा कि बेटे की मौत मां को नहीं बर्दाश्त हुई या माता पिता की मौत बेटे को नहीं बर्दाश्त हुई। यहां देखो, जिस दिन गुरु की डेथ हुई उसी के अगले दिन शिष्य मर गया। ऐसा एकमात्र उदाहरण निजामुद्दीन ये औलिया और अमीर खुसरो का है। अच्छा, दोनों बड़ी लंबी उम्र तक जिए भी थे। ये दो के दोनों जो है, आपको याद होगा अमीर खुसरो बलबन के बेटे के दरबार में था और वहां से लेकर के बलबन, कैकुबाद, क्यूमर्स, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, नासरुद्दीन खुसरो शाह और आगे आने वाले समय में गयासुद्दीन तुगलक, इतने शासकों का कार्यकाल देखा था इन लोगों ने। अब इससे ज्यादा क्या जीते? मुझे लगता है इनके समय के तो पेड़ तक सूख गए होंगे, तो इससे ज्यादा क्या जीते? ये बहुत जी लिए। लेकिन जिस दिन गुरु की मृत्यु हुई उसी के अगले दिन उस दुख में अमीर खुसरो की मृत्यु हो गई थी। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट मैं आपको और बता रहा हूं। अमीर खुसरो की कुछ पुस्तकें हैं, अमीर खुसरो की कुछ पुस्तकें हैं जो आप लोगों से पूछी जाती हैं। एक पुस्तक तो खजाइनुल फुतुह है, जिसमें मैंने कहा सुलेमान और सैबा की चर्चा है, और इसमें सुलेमान का मतलब है अलाउद्दीन। देखो, मैं जानता हूं मैं बहुत सारे फैक्ट्स आपको बता रहा हूं, सारे फैक्ट्स सुनो, फिर उसे लिखो, फिर उसको रिवाइज करो। आधा सुनने में फिर कुछ लिखने में याद हो जाता है, बस समय समय पर रिवाइज करना होगा, लेकिन ये करना ही होगा। जब तक ये नहीं करोगे तब तक सिलेक्शन के करीब नहीं पहुंच सकते आप। तो यहाँ पर क्या है, अलाउद्दीन खिलजी नाम का यह जो व्यक्ति है, अलाउद्दीन खिलजी है, इसी का नाम सुलेमान था। और सैबा का मतलब पद्मावती, सैबा का मतलब यहाँ पर पद्मावती, पद्मावती। तो ये कहानी लिखी। अच्छा, ये जो है एक और किताब लिखी थी इसने, आशिका, आशिका, नूह सिपिहर, सुपुह सिपिहर, खमसा, और इसके अलावा एक बुक मैं यहाँ लिख रहा हूँ, एक बुक यहाँ लिख रहा हूँ, बुक का नाम है तुगलक नामा। इस बुक का नाम था तुगलक नामा। इस तरीके से अमीर खुसरो ने बहुत सारी पुस्तकें लिखी।
हाँ, रितु पांडे जी का कहना है सर अपना नोट्स प्रोवाइड करा दीजिए। बेटा <laughs> सारी मेहनत टीचर से ही करवा लोगे आप लोग, आप लिखें। अब आप ये मत कहना सर आप साथ साथ क्यों नहीं लिखा देते, मैं ये कह रहा हूं आपको डेढ़ घंटे में बहुत कुछ पढ़ा देता हूं मैं, तो आप थोड़ा सा वक्त निकाल करके फिर से लेक्चर सुनते हुए साथ में लिख लीजिए, स्पीड स्लो कर लीजिए, मेरे साथ कुछ पॉइंट लिख पाइए तो लिख लीजिए, ऐसा करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर क्या है कि इसने बहुत सारी पुस्तकें लिखी। अच्छा, अब अलाउद्दीन खिलजी की बात यदि की जाए तो अलाउद्दीन खिलजी जो है उसका स्वप्न अधूरा रह गया, और होना भी था, कैसे नहीं होता। अलाउद्दीन खिलजी का स्वप्न अधूरा रह गया। भारत के लोगों की बद्दुआ किस दिन काम आएगी, किस दिन काम आएगी? जो बद्दुआएं अलाउद्दीन खिलजी को मिली होंगी उसका उसका असर आज नहीं तो कल तो दिखाई पड़ेगा। सिकंदर बनने का स्वप्न पाले हुए थे ये, वो तो बने नहीं। अब आप इनका रिजल्ट देखो, अलाउद्दीन खिलजी के मरने के बाद जो व्यक्ति शासक बना था उसका नाम था कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। ये हैं कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। 1316 से लेकर 1320 तक शासक थे ये। अलाउद्दीन खिलजी के सुपुत्र हैं ये। इतने प्रतिभाशाली थे भाई, अलाउद्दीन खिलजी वाला ही तो टैलेंट होगा इसमें भी। इतने प्रतिभाशाली थे ये कि ये भाई साहब दरबार में कभी-कभी नग्न जाया करते थे बिना कपड़ों के, और कभी-कभी महिलाओं के मेकअप में जा करके सिंहासन पर बैठ करके लोगों से कहते हाँ बता, हाँ, कहते थे हाँ बताओ क्या चल रहा है। ये अलाउद्दीन खिलजी का रिजल्ट है। इस बार लाठी ऐसी जगह चली है, आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूं। भारत के लोग मन ही मन मुस्कुरा रहे होंगे कि ऊपर वाले के घर में देर है अंधेर नहीं है। अलाउद्दीन खिलजी का चलता फिरता रिजल्ट है ये। पहला ऐसा सुल्तान जो दरबार में नग्न जाता था, अलाउद्दीन खिलजी के सुपुत्र हैं ये। यदि व्यक्ति किस्मत वाला है, वो अपने स्वप्न नहीं पूरा कर पाया तो उसको लगता है हमारा बेटा पूरा करेगा, बेटी पूरी करेगी। महावीर सिंह फोगाट, दंगल मूवी, खुद अंतरराष्ट्रीय स्तर के पहलवान नहीं बन पाए तो उनको लगा बेटा स्वप्न पूरा करेगा, बेटा नहीं तो बेटियों ने पूरा किया। पर वो किस्मत वाले लोग होते हैं जिनका स्वप्न वो या उनके बच्चे पूरा कर देते हैं। अलाउद्दीन खिलजी की किस्मत कितना उसके साथ है समझ पा रहे होंगे आप। इसके बच्चे का कोई भविष्य आपको दिख रहा है? इसके बच्चे का कोई भविष्य दिख रहा है आपको? इतना सारा पैसा लूट करके रखा था अलाउद्दीन खिलजी ने, कम से कम दुनिया से ब्रांडेड कपड़े ही मंगवा के पहन लेता। ये कपड़े ही नहीं पहनता था तो पैसे किस काम के? अलाउद्दीन खिलजी का लूटा हुआ पैसा किसी और के काम आएगा?
इसीलिए भारत के लोग कहते थे ज्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए, खाली हाथ आए हो बेटा खाली हाथ जाना है, किस बात की टेंशन। पर ये सोच करके लापरवाही नहीं की जाती। देश की सुरक्षा, अपनों की सुरक्षा, ये एक जिम्मेदारी होती है, आप उससे नहीं भाग सकते। पर भारत के लोगों ने कहीं ना कहीं से लापरवाही की और मैं इस बात को जस्टिफाई नहीं करना चाहता। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इसके बाद जो है ये कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी के बारे में कुछ और पॉइंट समझिए। यह व्यक्ति अपने आप को खलीफा कहता था, खलीफा, ये अलग बात है, इसकी बात पर भरोसा ही कौन करेगा, आप इसका मानसिक स्तर समझ पा रहे होंगे। खुद को खलीफा कहता था। अरे खलीफा पूरी दुनिया के मुस्लिम धर्म के प्रमुख होते थे, बड़े शक्तिशाली थे, पर इसने अपने आप को संतोष दे लिया, इसकी बात मानेगा कौन। हाँ, आपसे जरूर पूछा जाता है कि बताइए खलीफा का टाइटल लेने वाला मुस्लिम शासक कौन था, तो वो था कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। इसको मारा गया। कुछ वर्ष बाद एक गुजरात का हिंदू हुआ करता था जो हिंदू से मुस्लिम बना था, और वह व्यक्ति मुस्लिम बनने के बाद शासक बना। इसी का नाम हुआ करता था नासरुद्दीन खुसरो शाह। नासरुद्दीन खुसरो शाह, और नासरुद्दीन जो खुसरो शाह है यही अगला शासक था। 1320 से लेकर के 1320 एडी तक, 1320 ईस्वी तक, क्योंकि यह व्यक्ति गुजरात का हिंदू था फिर मुस्लिम बना था, इसीलिए उस समय के कट्टर मुस्लिम इस पर भरोसा नहीं कर पा रहे थे। उसमें से ही एक कट्टर मुस्लिम हुआ करता था गयासुद्दीन तुगलक अथवा गाजी मलिक तुगलक। गाजी ऐसे व्यक्ति को कहते थे जो बहुत सारे गैर मुस्लिमों की हत्या करके उनके सरों का ढेर लगा दे। मैं इस बात को और अच्छे से आगे समझाऊंगा। तो यहां पर क्या है कि हुआ ये कि गाजी मलिक तुगलक नाम के व्यक्ति ने कुछ लोगों को संगठित करके ये कहकर कि यह व्यक्ति हिंदू रह चुका था तो हिंदुओं का सपोर्ट कर सकता है, इसको मारा जाए, और अपने साथियों के साथ मिल करके इस व्यक्ति की हत्या कर दी। अब जो व्यक्ति शासक बना है उसका नाम है गयासुद्दीन तुगलक। अब आप समझ गए होंगे कि आप एक नया वंश पढ़ने जा रहे हैं, तुगलक वंश। अब जो कुछ आप लोग पढ़ेंगे वो तुगलक वंश के बारे में होगा। मैं एक बात यहां पर क्लियर कर दूं, पहला आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण करने वाला मोहम्मद बिन कासिम, उसके बाद महत्वपूर्ण आक्रमणकारी दूसरा महमूद गजनवी, तीसरा महत्वपूर्ण आक्रमणकारी मोहम्मद बिन गोरी, मोहम्मद गोरी या मोहम्मद बिन साम।
वहीं से मुस्लिम शासन भारत में शुरू हुआ। पहला जो शासन किया वो कुतुबुद्दीन ऐबक का वंश था, उसके बाद इल्तुतमिश का वंश जो उससे भी शक्तिशाली था, फिर इल्तुतमिश के वंश से भी शक्तिशाली बलबन वाला वंश था, और तीनों वंश के लोगों को गुलाम वंश का शासक कहते थे। ये सब गुलाम वंश के अंतर्गत आते थे। बलबनी वंश से भी कहीं ज्यादा शक्तिशाली आपको खिलजी वंश दिखा होगा, लेकिन खिलजियों से भी कहीं ज्यादा पावरफुल होगा अगला वंश तुगलक वंश। अलाउद्दीन खिलजी ने उत्तर भारत पर कंट्रोल किया, दक्षिण भारत को सिर्फ लूटा था। बहुत पहले ऐसे ही दक्षिण भारत पर आक्रमण करके उसे लूट चुके थे समुद्रगुप्त, भारत के नेपोलियन। इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान को समुद्रगुप्त से जोड़ा जाता है। पॉइंट नोट कर लेना। अला बड़े कमेंट आ रहे हैं आपके, एक बार पढ़ ही लेता हूं मैं। आ, सर गाजी का अर्थ टाइटल होता था, गाजी, गाजी टाइटल था, जो गैर मुस्लिमों का सर काट के उनका ढेर लगा दे उसे गाजी कहते थे। आने वाले समय में बाबर भी गाजी का टाइटल लेगा, मैं आप सबको पढ़ाऊंगा। चलिए, आप लोग के कमेंट तो मैं लेता ही रहूंगा। समकालीन राजा को भी लूट सकते थे, ये कमेंट मैं पूरा पढ़ नहीं पाया कि कैसे समकालीन राजा और कौन उनको लूट सकता था। तो यहाँ पर क्या है कि ऐसे में ये, अच्छा बेटा देखो एक बात ध्यान से समझो आप लोग, मैं इतिहास की बातें कर रहा हूं तो जो कुछ इतिहास में हुआ उसको प्रेजेंट से पूरा का पूरा जोड़ने का प्रयास मत करना। और दूसरी बात, जैसा कि मैंने कहा, मेरा लेक्चर पूरा सुने बिना किसी एक सेंटेंस को उठा करके अर्थ का अनर्थ मत करना। मैं क्या कहना चाहता हूं समझने का प्रयास करना, तब कंफ्यूजन नहीं होगी। मेरी क्लास रेगुलर सुनते रहना, तभी मेरा लेक्चर समझ पाओगे। नहीं तो एक लेक्चर सुनोगे, फिर दो लेक्चर छोड़ करके तीसरे लेक्चर में जब आओगे तो आपको लगेगा सर क्या ये बात कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा, पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं। कैसे समझ में आएगा? आप जिसके बारे में पढ़ करके दो लेक्चर गायब हो गए थे, उसके बाद उसके नाती पोते पता नहीं कौन कौन हो गए, और मैं किसकी कहानी और किस समय का इतिहास बता रहा हूं, आप कैसे समझ पाएंगे? तो थोड़ी सी समस्या होगी। चलिए, सारे लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है? आप सभी मेरा लेक्चर अच्छे से समझ पा रहे हैं? सिया देवी जी लिख रही हैं आज मेरी पहली क्लास है, तो आपके लिए समझना मेरा लेक्चर बहुत ही कठिन होगा। यदि आपने समझा तो इसका मतलब बहुत प्रतिभाशाली हैं आप, लेकिन फिर भी जितने लेक्चर मैं पहले दे चुका हूं वो कंटिन्यू सुनिए, फर्स्ट लेक्चर से, फर्स्ट लेक्चर से अब तक का सारा लेक्चर कंटिन्यू सुनिए, तब बात समझ में आएगी। मैं सारा लेक्चर एक दूसरे से कनेक्ट करके पढ़ाता हूं, मेरा एक एक लेक्चर अलग अलग नहीं होता। कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए, कोई कुछ पूछना चाहता है? ये हत्या है, हत्या, नासरुद्दीन खुसरो शाह की हत्या कर दी थी। कोई कमेंट हो तो बताएं। वीरेंद्र जी लिख रहे हैं हाँ सर पूरी बात समझ में आ गई। क्यों नहीं आएगा, टैलेंटेड लोग हैं आप। एक हजार परसेंट क्लियर हिंदू सम्राट जी, बहुत बढ़िया सर, आप बहुत अच्छा समझाते हैं, धन्यवाद सर। वो लोग ज़्यादातर मंदिर को ही टारगेट करते, तो समकालीन राजा को भी लूट सकते थे। नहीं, राजा को तो लूटते थे, बट लगता है आपने मेरा लेक्चर स्टार्टिंग से कंटिन्यू नहीं सुना। दरअसल मैंने स्टार्टिंग से ही बताया था कि मुस्लिम आक्रमणकारी जब दुनिया पर आक्रमण करते थे उनका दो टारगेट होता था, एक राजनीतिक, दूसरा धार्मिक। राजा को लूटना, राजा को हराना एक राजनीतिक उद्देश्य है, मंदिर को टारगेट करना एक धार्मिक उद्देश्य है। क्योंकि वो इस्लामिक एम्पायर खड़ा करना चाहते थे, तो इस्लामिक एम्पायर का मतलब है कि जहां पर सिर्फ इस्लाम धर्म के लोग रहते हों, तो अन्य धर्म के लोगों को परेशान करना स्वाभाविक है। अन्य धर्म के लोगों का जो है, जो आस्था का केंद्र था उसको ध्वस्त करना स्वाभाविक सी बात है, कॉमन सेंस है, उस समय यही होता था। तो मुझे लगता है कि चंदन कुमार जी आप मेरी बात समझ गए होंगे। अमर अंकित श्रीवास्तव जी लिख रहे हैं सर सब समझ में आ गया। अनुज सिंह जी लिख रहे हैं सर पीडीएफ नहीं मिलेगा। बेटा <laughs> पीडीएफ एक बार आप लोगों के लिए आसान तो हो जाता है कि आप उसे रिवाइज कर लें, लेकिन सही तरीका नहीं, नोट्स बनाइए खुद से, बनाना ही पड़ेगा। आज नहीं कल इस बात को समझोगे तब नोट्स बनाओगे। पीडीएफ से काम मत चलाइए। खिलजी दक्षिण भारत पर कब्जा क्यों नहीं करता था? अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए। रिंकू सिंह जी, ये क्वेश्चन बढ़िया है। तो ये क्वेश्चन बढ़िया है। देखो, अलाउद्दीन खिलजी दक्षिण भारत पर कंट्रोल क्यों नहीं किया, एक प्रश्न आया है और ये अच्छा प्रश्न है, तो मैं यहाँ पर इस बात को क्लियर कर देता हूं। हाँ विनय श्रीवास्तव जी, यही बताने का प्रयास मैं भी कर रहा हूं। देखिए, अलाउद्दीन खिलजी की राजधानी थी दिल्ली, आप ऐसे समझो। यदि वह व्यक्ति साउथ पर कंट्रोल कर ले तो साउथ वालों को भी पता था दिल्ली दूर है। अगर साउथ वाले विद्रोह कर दें, अलाउद्दीन खिलजी के पास पता चला कि एक लाख की सेना है, उसमें से अलाउद्दीन खिलजी तीस हजार की सेना भेज दे साउथ में अटैक करने, और साउथ वाले वहां की पहाड़, वहां की जो गलियां हैं और पहाड़ों के बीच में से अटैक कर करके तीस हजार को वहां क्लियर कर दें, अलाउद्दीन खिलजी के पास बचे सत्तर हजार। सत्तर हजार में से पता चला इसने फिर तीस हजार भेजे, यहाँ बचे अब चालीस हजार। मानक यानी कि इसकी सैन्य शक्ति दिल्ली में कम हो गई और उसी समय कोई विदेशी आक्रमणकारी दिल्ली पर अटैक कर दे तब। आप देख रहे हैं दिल्ली के बगल राजपूताना से इनकी दुश्मनी है, दिल्ली के आसपास कई राज्यों से लड़ाई लड़नी पड़ रही है, तो केंद्र में सेना ज्यादा होनी चाहिए। या तो आज की सुविधा होती कि एयरफोर्स को तुरंत भेज दिया जाता, ऐसा तो था नहीं। पैदल सेना साउथ इंडिया में जाकर वापस आने में बड़ा समय लगाती थी। अगर दिल्ली पर कोई खतरा भी मंडराया तो साउथ इंडिया से सेना आने में टाइम लगेगा। संसाधनों के अभाव में दिल्ली में बैठ करके साउथ इंडिया पर कंट्रोल करना कठिन कार्य था, इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी साउथ इंडिया पर कंट्रोल नहीं कर रहा है। मुझे लगता है कि अब आप लोग समझ गए होंगे। बताएं सर आपके लेक्चर का नोट्स कैसे बनाएं? साथ साथ जब मैं पढ़ाता रहता हूं या तो बोर्ड पे देखकर बना लें, या तो वीडियो आपके पास होता है आप उसे थोड़ा सा स्लो करके चलाएं, और जब मैं समझाया हूं तो समझ ही चुके हैं आप। जो पेज मैं आगे पीछे करता हूं या बोलता हूं उसको वीडियो स्लो करके आप नोट कर लें, ये कर सकते हैं। कब्जा करके सामंत तो रख सकते थे, किसी ने प्रश्न किया और ये प्रश्न भी बहुत बढ़िया है। सामंत वहां रख तो देंगे, वहां सेना भी रख देंगे, पर सामंत जीवित कहां बचेगा? साउथ वाले घेर कर उसे मार देंगे। यही तो मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। अशोक सम्राट ने कैसे जम्मू तक कंट्रोल किया? अशोक एक महान शासक था और बहुत बुद्धिमान। अशोक की जो पॉलिसी थी भारत पर कंट्रोल बनाए रखने की, वो बहुत डिफरेंट थी, बहुत अच्छी थी, वो मैं आपको समझाऊंगा। तो अशोक अशोक था, उसके बारे में बताऊंगा मैं आपको। अलाउद्दीन ने गुप्तचर प्रणाली स्थापित की थी, उसने अमीरों के उत्सवों और भोजों को रोक दिया था। ये लिख रहे हैं कृष्णा गौतम जी, बिल्कुल ऐसा ही किया था। दरअसल अलाउद्दीन खिलजी जो है, गुप्तचर प्रणाली के बारे में तो मैंने बता ही दिया। अलाउद्दीन खिलजी के समय में होता क्या था, आपने देखा जो ऑफिसर होते थे वो कई बार एकजुट होकर के सुल्तान के खिलाफ विद्रोह करते थे। अलाउद्दीन खिलजी ने इन विद्रोहों के बारे में पता लगवाया और पता लगवाने पे यह पता चला कि जो अधिकारी होते हैं वो अक्सर पार्टियों में शराब पी करके फिर बवाल करते हैं, या तो एक अधिकारी दूसरे अधिकारी के यहाँ शादी विवाह करके बेटे बेटी की संबंध स्थापित करके अपनी शक्ति बढ़ाता है, बाद में विद्रोह करने का प्लान बनाता है। इन सारे विद्रोह के कारणों का पता लगाने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने बिना उसकी परमिशन के कोई अधिकारी दूसरे अधिकारी के यहाँ शादी नहीं कर सकता, ऐसा नियम बनाया था। पार्टियां करने पर ऐसे प्रतिबंध था। मैंने कहा जो जमीनें हुआ करती थी अधिकारियों के पास, जिससे वो एटीट्यूड में रहते थे, वो सब छीन ही लिया था, जो खालसा जमीन थी। इस तरह से अलाउद्दीन खिलजी ने विद्रोह को रोकने के कई प्रयास किए थे।
आकांक्षा जी लिख रही हैं सर क्लियर है, आगे कंटिन्यू करें, ठीक है। घटना चक्र मोबाइल से सॉल्व कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते आप, अपलोड डाउनलोड कर लो। सर कंटिन्यू, ठीक है। फिर धार्मिक कारण नहीं था उसका, किसका ये मैं नहीं समझ पाया। खिलजी के किसी संपत्ति का मंगोलों से लड़ते हुए मृत्यु हुई थी, खिलजी के किसी सेनापति का, अजीत पांडे जी पूछ रहे हैं, अच्छा प्रश्न है। देखिए अलाउद्दीन खिलजी का एक सेनापति, नहीं ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोग इसको सुन लीजिए। इसका उत्तर क्या है कि अलाउद्दीन खिलजी का एक सेनापति था जो मंगोलों को डरा के रखता था। ऐसे में उसका नाम बहुत ज्यादा रोशन होता गया, वो मशहूर होता गया, उसकी ताकत, उसका प्रभाव जो मंगोलों पर था। अलाउद्दीन खिलजी को चिंता हुई कि कहीं ऐसा ना हो कल को ये मेरा ही चैप्टर क्लोज कर दे, हमें मार डाले। तो अलाउद्दीन खिलजी उसको रास्ते से हटाना चाहता था। एक बार मंगोलों ने अलाउद्दीन खिलजी पर आक्रमण किया। अलाउद्दीन खिलजी सेना के साथ खड़ा था, सामने मंगोल सेना थी। जफर खान जो मंगोलों को हराता था बार बार, वो भी वहां पर था। कहा यह गया था कि जब तक अलाउद्दीन खिलजी का आदेश ना हो कोई अटैक नहीं करेगा। अब सामने मंगोल खड़े थे और जफर खान मंगोलों को देखता था तो उसकी भुजाएं फड़कने लगती थी। उससे रहा नहीं गया, उसने मंगोलों को दौड़ा लिया, मंगोल भगे डर डर बस। जफर खान मंगोलों का पीछा करता गया, मंगोल भागते गए। अलाउद्दीन खिलजी ने बाकी सेना को रोक दिया, जब ये आगे जाएगा मंगोलों के बीच में घिरेगा तो मारा जाएगा, मेरा रास्ता क्लियर होगा। ऐसे में जफर खान अलाउद्दीन खिलजी की वजह से मंगोलों के बीच में घिर गया और मारा गया। लेकिन मैं आप लोगों को अभी बता रहा था लास्ट की क्लास में कि खुद को बेहतर समझना अच्छी बात है, पर खुद को ही बेहतर समझना गलत बात है। अलाउद्दीन खिलजी बलबन ये गलती कर चुका था, अपने सबसे टॉप के अधिकारियों की हत्या करवाकर आप देखिए उसके मरने के बाद कोई ढंग का रहा नहीं जो शासन कर पाता उसके अपने लोगों में। यही तो अलाउद्दीन खिलजी ने भी कर दिया। उसके सारे जो योग्य लोग थे उसको बर्दाश्त नहीं होते थे। और अलाउद्दीन खिलजी के मरने के बाद आप देखिए चार ही साल बाद तो इसका भी वंश समाप्त हो गया। अलाउद्दीन खिलजी के मरने के चार साल बाद इसका वंश समाप्त हो गया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने गलती कर दी। ऋषि केश विश्वकर्मा जी लिख रहे हैं सर राजधानी बदल कर दक्षिण में अधिकार कर सकता था, हाँ ये कार्य कर सकता था, लेकिन उतनी समझ इसको नहीं थी। ऐसा कार्य तुगलक लोग करने का प्रयास करेंगे, अब वो सफल होंगे कि नहीं सफल होंगे ये भी देखना पड़ेगा, क्योंकि साउथ इंडिया को कैपिटल बनाने का मतलब देखो, कैपिटल वहां बनाओ जो क्षेत्र बहुत समृद्ध हो।
और आप तो जानते हैं साउथ इंडिया बहुत डेवलप नहीं था, ना खेती योग्य अच्छी जमीन थी, बहुत सारी समस्याएं थी। और उत्तर भारत में दिल्ली के आसपास ये सब था। साउथ इंडिया में कैपिटल बनाकर पूरे भारत पर कंट्रोल किया जा सकता है, ये बहुत सही तरीका था। लेकिन ये सही तरीके से लागू हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ये जब प्रयास करेगा तुगलक शासक, जो सबसे बड़ा साम्राज्य बनाएगा भारत में, मोहम्मद बिन तुगलक, मैं पढ़ाऊंगा, तो आप खुद ही देख लेना ये मॉडल सफल होता है कि नहीं। अलाउद्दीन खिलजी की गलतियां क्या हैं? गलतियां ही गलतियां हैं। <laughs> प्रशंसा किस बात पर की जाए? अभी तो ये उस समय के भारत को लूट रहा है तो प्रशंसा कर ही नहीं सकते, सब गलतियां ही हैं। आ, विशाल जी लिख रहे हैं सर बकवास के कमेंट को मत पढ़ें। ठीक है, मैं आपकी बात मानूंगा, पर कुछ जो कार्य काम के कमेंट है, अच्छे क्वेश्चन है, उसका रिप्लाई करना बेटा जरूरी है। अगर आप में से कुछ लोग भी मेरा लेक्चर नहीं समझ पाए तो आगे बढ़ने का मतलब क्या है? आप लोग भी प्रश्न कर सकते हैं जिसको जो भी डाउट है। सर भारत के हिंदू राजा क्यों नहीं विदेशों पर आक्रमण करने गए? वो अपना साम्राज्य विस्तार कर सकते थे। स्नेहा श्रीवास्तव जी, दरअसल क्या होता था, भारत एक बहुत विशाल देश रहा है। जो भारत के हिंदू शासक थे, पहले वो पूरे भारत पर तो कंट्रोल कर लेते और वही नहीं करना चाहते थे। हिंदुस्तान में संतोषी प्रवृत्ति के लोग हैं, मेरे साथ बहुत सारे लोग रहे, आप लोग तो जानते होंगे। अभी कुछ लोगों का उदाहरण ऐसा होगा, एक बार UPSC की तैयारी करने वाले लोग प्राथमिक विद्यालयों में नौकरी निकली, बहुत सारे लोग प्राथमिक के टीचर हो गए। अब कुछ उसमें से संतोष करके टीचर ही रह गए और बहुत सारे लोगों ने तैयारी करते हुए आगे अपने आप को बढ़ाया और आईएएस ऑफिसर बन गए। भारत के बहुत सारे राजा अपने क्षेत्र में रहकर संतोष कर लेते थे। कुछ शासक ऐसे हैं जो पूरे भारत में विशाल साम्राज्य खड़ा करना चाहते थे, लेकिन पूरे भारत में जब विशाल साम्राज्य खड़ा कर लेते थे, उसके बाद की मानसिकता ये थी कि हम बाकी दुनिया वालों को परेशान नहीं करेंगे। भारत जियो और जीने दो की पॉलिसी में भरोसा करता था। आप अब ऐसे देखिए, अब भारत चाहे तो पाकिस्तान को जीने ना दे, पर भारत ऐसा नहीं कर सकता, मानसिकता नहीं है भारत की। लेकिन पाकिस्तान देखिए, वो भारत को परेशान करना चाहता है। आज चाइना भारत को परेशान करता है क्योंकि चाइना भारत से कुछ ज्यादा शक्तिशाली है, पाकिस्तान से ज्यादा शक्तिशाली भारत है, पर चाइना की तरह हम अपने पड़ोसी को परेशान नहीं करना चाहते। हमारी मानसिकता अलग है, यही कारण था। तो ऊखा मस्जिद का संबंध किससे था बेटा, मैं बताऊंगा, बहुत सारी बिल्डिंग पर चर्चा करूंगा मैं। सर कुछ महत्वपूर्ण बातें भी उसके बारे में करनी है, चर्चा करूंगा। सर अलाउद्दीन की साउथ विजय का क्या मतलब है? सिर्फ धन लूटना, संपत्ति लूटना, जिससे सैन्य शक्ति बढ़ाई जा सके।
सर आपके बताने में दृष्टि आई है, पेपर सॉल्व कर लिया। <laughs> कोई भी पेपर सॉल्व कर लेंगे आप लोग, जितना पढ़ाया जाता है अगर ढंग से समझ जाएं तो एग्जाम ओरिएंटेड मटेरियल है, आपके सिलेक्शन के लिए पर्याप्त हो जाएगा। वसुधैव कुटुंबकम, बिल्कुल भारत के लोग वसुधैव कुटुंबकम की पॉलिसी में भरोसा करते थे, लेकिन देखो समय समय पर नीति बदलती है। पूरी दुनिया एक परिवार है वो तब कहा गया था जब दुनिया में जनसंख्या कम से कम थी। ज्योग्राफी पढ़े होंगे पता होगा, पहले तो दुनिया एक में जुड़ी हुई थी, अमेरिका, अफ्रीका, भारत सब, बाद में टूटता गया, एक महाद्वीप से दूसरा महाद्वीप, तीसरा महाद्वीप। ऐसे में बात को समझिए, जब दुनिया परिवार थी तो ठीक है, सही था। आज भी देख लो आप, दुनिया में एक देश परेशान तो दूसरा भी परेशान, तो कहीं ना कहीं से ये जुड़ाव रहा बहुत पहले। लेकिन जब लोग संतुष्ट थे, जनसंख्या कम थी, संसाधन ज्यादा थे, प्रेम से लोग एक जगह से दूसरी जगह आते जाते थे तो उनका स्वागत किया जाता था। तो चलो दुनिया परिवार थी, भारत के लोग कहते थे बहुत पहले, कोई प्रेम से आता है आप उसका स्वागत करो दुनिया से। अब कोई तलवार बंदूक लेकर के आए तो उसको अतिथि मानकर, आप देवता मानकर स्वागत करो, ये बेवकूफी है। भारत के लोग समय रहते अपनी नीति बदल नहीं पाए। पहचानना जरूरी था देश का दोस्त कौन है, देश का दुश्मन कौन है। भारत के लोग देश के दोस्तों का भी सम्मान करते थे, देश के दुश्मनों का भी। अंग्रेजों का कम रिस्पेक्ट नहीं था भारत में। तो जब आप समय के हिसाब से अपनी सोच नहीं बदलेंगे तो फिर परेशानी स्वाभाविक है। आ, सर आप ऐसा शब्दों का प्रयोग करते हैं जैसे हिस्ट्री फिल्म की तरह चल रही, बहुत अच्छा लगता है, धन्यवाद। देखो मैं आप लोगों को सरल से सरल तरीके से पढ़ाना और समझाना चाहता हूँ, इसीलिए मेरा प्रयास ये होता है कि बहुत व्यवहारिक तरीके से मैं आपको समझाऊं, क्योंकि जब आप लोग अच्छे से समझ नहीं पाओगे तो एग्जाम हॉल में अच्छा प्रदर्शन कैसे करोगे। इसलिए मैं क्लिष्ट शब्द जल्दी नहीं उठाता और आपको सरल तरीके से समझाते हुए आपके लिए सारे महत्वपूर्ण जो टॉपिक है सारा स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करा देता हूँ। ये मेरा प्रयास है, आप लोग समझ, समझते हैं, उसके लिए धन्यवाद। सर दक्षिण में अलाउद्दीन खिलजी का क्या प्रभाव पड़ा? लूट करके बर्बाद करता चला गया तो प्रभाव ही प्रभाव है। सर अलाउद्दीन खिलजी ईस्ट पर क्यों आक्रमण नहीं किया? वहां जाएगा जहां पर इसको प्रॉफिट ज्यादा हो। ईस्ट बहुत डेवलप नहीं था, पहाड़ी एरिया था। आज भी देखो ईस्ट बहुत डेवलप नहीं है, भारत को बहुत सारा पैसा उधर खर्च करना पड़ता है भारत सरकार को। तो जहां वो फायदा देखेगा वहां जाएगा। आपने देखा था मॉडर्न हिस्ट्री में नेपाल बगल में था पर अंग्रेजों ने वहां विजय नहीं हासिल की, उस पर कब्जा नहीं किया। क्या करते, नेपाल में कुछ था ही नहीं। लुटेरे वहां जाएंगे जहां लूटने के लिए कुछ हो। सर क्या अलाउद्दीन ने संस्कृत और कला को प्रभावित किया। अब नष्ट करके प्रभावित अगर करने को प्रभावित करना कह सकते हैं तो किया। अब वैसे नष्ट करना भी प्रभावित करना ही है, तो बहुत कुछ इसने नष्ट करवाया, इस प्रकार से प्रभावित ही किया। जगदीश जी लिख रहे हैं बहुत शानदार गुरुदेव, धन्यवाद। अलाउद्दीन ने भी बलबन की तरह ब्लड आयरन पॉलिसी अपनाई। इसकी पॉलिसी को ब्लड एंड आयरन नहीं कहते, वो सिर्फ बलबन की कही जाती है, वो बलबन की पॉलिसी थी। हाँ, कुछ ज़्यादा ही मार काट मचा रहा है, ये अलग बात है। Thanks sir, एकदम ही, अ, स्टोरी की तरह समझ में आ गया, बढ़िया, आना भी चाहिए। अब तक के बेस्ट टीचर हैं sir I S Pawan Maurya ji. <laughs> बधाई हो आप लोग को, पहले से ही आपका स्वप्न पूरा साकार हो। <laughs> Thank you. East and south part of India is hills area, so Alauddin Khilji was not covered this part. Preeti Singh ji, सही कहा आपने। आप लोग भी अब व्यवहारिक सोचने लग गए हैं, कहाँ पहाड़ी एरिया, कहाँ पठारी एरिया, कहाँ मैदानी भाग, कहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता था विदेशी आक्रमणकारियों को। ये समझना बड़ी बात है। खुशी हुई जानकर कि आप लोग सब समझने लग गए। हाँ सर, प्रेजेंट टाइम में चाइना की पॉलिसी, इंडिया को चारों तरफ से घेर घेरना, हम हिस्ट्री से कहीं, हाँ बिल्कुल यही चाइना की पॉलिसी है, पर ये बात भारत की आम जनता तो समझ नहीं पाएगी। आप जैसे लोग जो पढ़ लिख कर ज्ञान बढ़ा रहे हैं वो समझ पा रहे हैं और वही समझ भी सकते हैं। तुगलक कल ही शुरू होगा, आज के लिए धन्यवाद सर जी। विनीत श्रीवास्तव जी <laughs> समझ गए आप। बेटा वो बहुत डिटेल से है, आज कहाँ से शुरू कर पाता, उतना टाइम नहीं बचता। क्या अलाउद्दीन खिलजी संगीत प्रेमी था? <laughs> अलाउद्दीन खिलजी का संगीत प्रेम बहुत ज़्यादा मशहूर तो नहीं है, लेकिन उसका दरबारी विद्वान संगीत से बहुत लगाव रखता था, तो जाहिर सी बात है कि शासक का संरक्षण है उसे। और एक प्रश्न है सर, आपने कल रामचंद्र देव के बारे में बताने के लिए बोला था। अब बताए तो आज वो 1307 ईस्वी में देवगिरी पर फिर अटैक हुआ था, तो रामचंद्र देव को हरा करके अलाउद्दीन खिलजी ने इस बार उस उनकी बेटी से शादी कर लिया था और अच्छे संबंध रामचंद्र देव से भी स्थापित कर लिए। और रामचंद्र देव की मदद से ही अलाउद्दीन खिलजी और उसका सेनापति मलिक काफूर साउथ को जीत पाया था। अलाउद्दीन खिलजी के मराठा सैनिक, ये रामचंद्र देव के मराठा सैनिक अलाउद्दीन खिलजी का साथ देते थे। रामचंद्र देव की मदद से ही साउथ जीता था अलाउद्दीन खिलजी। तो बाद में उसकी बेटी से शादी कर ली और दोनों परिवार संबंधी बन गए थे एक दूसरे के। रियली आप जैसे टीचर हो तो एग्जाम क्वालिफाई करना इजी होता है। प्रीति राय जी धन्यवाद। खिलजी के मंत्री मंडल के बारे में एक बार मैं विस्तार के साथ बता दे, मैं पूरे सल्तनत काल का मंत्रिमंडल बताऊंगा, निश्चिंत रहें।
समुद्रगुप्त, अलाउद्दीन खिलजी, समुद्रगुप्त के बारे में आगे चर्चा करूंगा। सर इतना ज्ञान कहाँ से लाते हैं आप? <laughs> हिमालय की गुफाओं में तो नहीं जाना पड़ा मुझे, आ, बस ये कह सकता हूँ आप लोग की तरह ही स्टूडेंट लाइफ थी कभी, और एक बंद कमरे में ज्ञानवर्धन होता रहा और कुछ अच्छे टीचर से पढ़ने का मौका मिला, तो कुछ यही प्रोसेस रहा है ज्ञानवर्धन का। हम लोग गुफाओं तक नहीं पहुँचे। सर इतना आ, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते, धन्यवाद। अलाउद्दीन खिलजी बहुत सारी भाषा जानता था। हाँ, कुछ भाषा तो जानता ही रहा होगा, तो कम से कम भारत में था तो भारतीय भाषा ही काम भर की जानता था, बाकी यूरोपियन लैंग्वेज जाने का इस बात की तो कल्पना नहीं की जा सकती। अलाउद्दीन खिलजी न्याय प्रणाली कैसी थी? पूरे सल्तनत काल की न्याय प्रणाली मैं आपको बताऊंगा। वैसे न्याय प्रणाली का सामान्य ही थी। क्या न्याय था? इस समय पर मारकाट मची हुई थी और आप जानते हैं जो हिंदू प्रजा होगी उससे उसको तो न्याय मिल नहीं सकता। बाकी जो लोग थे उनके लिए न्याय था, अलाउद्दीन खिलजी के अपने लोग, और उसके लिए न्यायालय वगैरह स्थापित होते थे। आगे चर्चा करूंगा मैं। सर अपने गुलामों को युद्ध करना सिखाकर शासक क्यों बनाते थे? जैसे बलबन। देखो शासक नहीं बनाते थे, क्या होता था कई बार कोई शासक एक दूसरे राज्य पर अटैक किया, वहां के लोगों को मार करके बच्चे उठा लिया, फिर उन बच्चों को ले जाकर के खूब ट्रेंड करके उनको स्ट्रांग बनाएगा युद्ध कला सिखाकर, फिर उन बच्चों को ले जाकर मार्केट में बेचा जाता था, तो जो खूब बॉडी बिल्डर टाइप का होता था लोग उसे खरीद लेते थे। अब बिका हुआ व्यक्ति गुलाम था, वो ऑलरेडी लड़ाई में ट्रेंड होता था, तो उसकी योग्यता देख करके बड़े बड़े पद पर उसे बैठा दिया जाता था। सर क्लास बहुत ही हेल्प है, आज मेरा सेकंड डे है। आ, शालिनी बेटा फिर आप पुराने सारे लेक्चर मेरे देख डालो तभी समझ में आएगा। आपकी टीचिंग टेक्निक बहुत ही शानदार है, मोटिवेशन स्टूडियो, thank you. चलिए ठीक है, आज की क्लास में यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। कोहिनूर पाके उससे रुद्रदेव को छोड़ा, हाँ रुद्रदेव को छोड़ दिया था, समझौता हो गया था। हिंदू सम्राट जी लिख रहे लाइक करो, बिल्कुल लाइक और शेयर करना आप लोग की जिम्मेदारी है, ये आपकी अपनी ड्यूटी है, इससे हम लोग का उत्साह बढ़ता है और कुछ नहीं। तो ठीक है, आज की क्लास में यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।